Everyone, Vinay this side. ये हमारी सीरीज है DSSSB and KVS को लेके। प्रैक्टिस सेट चल रहा है आप लोगों का, आपको पता ही है। इससे पहले भी जो प्रैक्टिस सीरीज है वो जाके आप देख लेना, पूरे प्रैक्टिस सेट पाँच छः प्रैक्टिस सेट इससे पहले हो चुके हैं। और यहाँ पर इस सीरीज में हम आपको ग्रामर और वोकैब दोनों कवर करा रहे हैं एज अ प्रैक्टिस। ओके, तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है select the most appropriate one word for the given expression. One word बताना है belonging to a particular place rather than coming to it from somewhere else. जो भैया एक ही स्थान को बिलोंग करता हो, अपने मूल स्थान को, जो चीज वहीं पर पैदा हुई है और वहीं पर ही बिलोंग करती हो, कहीं और से नहीं आई, तो उसे हम बोलते हैं क्या? सेलेशियस। सेलेशियल मेरे भाई क्या होता है? सेलेशियल तो आप जो भी आपकी आकाश की चीजें होती है, heavenly body, celestial body, heavenly body, उसे बोलते हैं। एलियन मतलब बाहर का बंदा, ठीक है, जो बाहर के होते हैं, जो एलियन होते हैं, जो आपकी कंट्री के ना हो, अलग हो, ठीक है। और इंडिजिनस, इंडिजिनस का मतलब होता है मूल स्थान वाला, जो जिस जगह पे पैदा हुआ हो उसी जगह का हो, एक पर्टिकुलर प्लेस का हो। जैसे आप बोलो इंडिजिनस प्लांट, तो मतलब पर्टिकुलर प्लेस का प्लांट, वहीं पे उसका ओरिजिन हुआ है, वहीं को वो बिलोंग करता है। टेनेट का मतलब होता है मेरे भाई प्रिंसिपल, कोई भी बिलीफ, कोई भी सिद्धांत, प्रिंसिपल, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं टेनेट। देखो यहीं से आप एक चीज देखो, एक होता है principal P R I N C I P A L, और एक होता है principle P R I N C I P L E, ठीक है, पी एल ई। देखो जो प्रिंसिपल होता है, ये वाला प्रिंसिपल, ये होता है सिद्धांत, और ये प्रिंसिपल होता है आपका स्कूल वाला। I think ये बातें सबको पता होंगी कि प्रिंसिपल की स्पेलिंग क्या होती है। कई बार एग्जाम में क्या देखा जाता है कि प्रिंसिपल की स्पेलिंग को लेके ही एरर देखा जाता है, ठीक है ना। तो कोई भी एक आपका प्रपोजिशन हो, कोई भी रूल हो, उसे आप प्रिंसिपल, ये वाला बिलीफ, कोई भी एक रूल, बिलीफ, सिद्धांत, उसे ये वाला प्रिंसिपल कहते हैं। स्पेलिंग ध्यान रखना। आंसर हो गया इंडिजिनस। नेक्स्ट बढ़ते हैं, select the option no one, no correction required. ठीक है, हमें बताना है इसमें कहीं पे एरर तो नहीं है। चलिए देखते हैं। She taught me many things like how to achieve congruence. Congruence मतलब होता है सिमिलर, किसी चीज में मेल करना। Congruence with your work, your home and your personal needs. कि भैया उन्होंने, उसने मुझे सिखाया कि भाई कैसे अचीव करो मेल ताल, मतलब समझो मैं आप लोगों को पढ़ा भी रहा हूँ और मैं पढ़ाई भी कर रहा हूँ, तो मैं इस दोनों के बीच में कनेक्शन कैसे बिठाऊं। तो वैसे ही इन्होंने इसको, इसको क्या सिखाया, अपने काम, अपने घर और पर्सनल नीड्स में कैसे मेल बिठाना। तो भैया इन सब में मेल बिठवाना, तो विद नहीं बिटवीन, इन सब में मेल बिठवाना बिटवीन, तो बिटवीन वाला आपका आंसर होगा। How to achieve congruence between my work, my home and personal needs, fourth answer. Next पढ़ते हैं आगे, choose the correctly spelled word. बताइए करेक्ट स्पेलिंग क्या होगी? करेक्ट स्पेलिंग होगी मेरे भाई आपकी डेट्रीमेंटल होता है, D E T R I M E N T. Detriment का मतलब होता है कोई भी चीज जो बहुत ज्यादा हैजार्डस हो।
हार्मफुल हो, घातक हो, बहुत ज़्यादा आपके लिए क्या हो, पेनिशियस हो, pernicious, P E N I C I O U S, pernicious हो मतलब हार्मफुल हो, मतलब इनिमिकल हो, I N I M I C A L, inimical हो। तो इन सारे वर्ड्स का मतलब क्या है, हार्मफुल, और ये सारे वर्ड अपने साथ एक फिक्स प्रपोजिशन लेंगे टू, ये भी आपको ध्यान रखना। आंसर हो जाएगा D E T R I M E N T, ठीक है। क्वेश्चन देखते हैं हम, photographing the dash qualities of the moon requires a few tools to make use of the moon's available light source as well as minimize camera shake and और ब्लर। तो मून की ऐसी कोई क्वालिटी, ठीक है, और जो क्या कर दे, कैमरा शेक को कम कर दे और ब्लरिंग को कम कर दे, और क्या करे, photographing the dash qualities of the moon, कि मून की एक ऐसी क्वालिटी को फोटोग्राफिंग करने के लिए, तो कैसी क्वालिटी, आओ चेक करते हैं। सेशन, सेशन मतलब क्या है मेरे भाई, सेशन का मतलब तो होता है कि जब आप कोई राइट, कोई अधिकार को गिव अप कर दे, ठीक है, तो उसे कहते हैं हम सेशन। कोई आप त्याग दें कोई अधिकार, कोई राइट उसलिए, ठीक है, तो सेशन तो नहीं होगा हमारा। डेनिग्रेट मतलब होता है मेरे भाई किसी को डिनाउंस करना, D E N O U N C, denounce करना, किसी को क्रिटिसाइज करना, तो ये भी नहीं होगा आपका, ठीक है। सैंगुइन का मतलब होता है जो अपने फ्यूचर को लेके बड़ा ही होपफुल हो, ये भी नहीं होगा। ल्यूमिनेसेंट मतलब होता है ब्राइट क्वालिटी, चमकती हुई क्वालिटी, जहां से लाइट हो रही हो, एमिटिंग, एमिटिंग लाइट, तो ये होती है ल्यूमिनेसेंट क्वालिटी। तो फर्स्ट आंसर होगा तो क्वालिटीज ऑफ द मून, जिसमें जैसे कि मून में से जो लाइट आती है, एमिटिंग लाइट, ये लाइट कभी भी हीट से नहीं आती, चमक से आती है, तो यहाँ पर होगा ल्यूमिनेसेंट। बस ये तो आपका वोकैब से ही आंसर चला गया। नेक्स्ट देखते हैं, level playing field. Level playing field का मतलब होता है एक ऐसा कंपटीशन जिसमें कोई भी पक्ष विपक्ष ना रखा हो, कोई भेदभाव ना हुआ हो, किसी की साइड नहीं ली हो, एक fair competition where no one has taken any advantage और किसी की कोई साइड नहीं ली हो, ठीक है ना, where no side has an advantage. दोनों के लिए, जैसे ये पर्सन है, ये वाला पर्सन है, ये दोनों कंपटीशन में, तो दोनों के लिए कंपटीशन इक्वल है। और हम चाहते हैं कि हमारे DSSSB के पेपर भी हो जो बिल्कुल फेयर कंपटीशन में हो, बिल्कुल इक्वल हो, उसमें कोई भी भेदभाव ना हो, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम एमॉर्फस। क्या मतलब है एमॉर्फस का? पहले तो स्पेलिंग एमॉर्फस की ये सही होती है। एमॉर्फस का मतलब होता है जिसमें नो शेप हो, having no particular shape, having no structure, no structure, no shape, ठीक है, शेपलेस, बेसिकली आप इसे बोलेंगे शेपलेस, तो ये आपका आंसर चले जाएगा शेपलेस। फोर्थ। नेक्स्ट मेरे भाई फिलिंग द ब्लैंक्स है, चलो ये भी करते हैं। देखो कितना वोकैब के ऊपर कितना बेस जा रहा है, पहले तो इसकी वोकैब ही उड़ा दो। कॉन्ट्यूशन, कॉन्ट्यूशन का मतलब होता है जब आपकी बॉडी में ब्लड कैपिलरीज, जो कैपिलरीज होती हैं, ब्लड कैपिलरीज जो आपकी बॉडी में होती हैं, वो इकट्ठा हो जाए, मतलब सूजन आ जाए कहीं पर, एक ब्रूज हो जाए, जैसे आपको चोट लगी तो आपकी थोड़ी सी इंजरी होगी तो ब्रूज आ गया, नीलापन पड़ गया, B R U I S E, तो उसे हम कहते हैं कॉन्ट्यूशन। ह्यूब्रिस, ह्यूब्रिस का मतलब होता है अपने ऊपर बहुत ज्यादा घमंड करना, too proud of yourself, too proud. Suffrage का मतलब क्या होता है? सफरेज का मतलब होता है वोटिंग के राइट, वोटिंग का अधिकार। एक्सपोजिशन मतलब होता है एक्सप्लेनेशन। क्या होता है मेरे भाई? एक्सप्लेनेशन। आओ जरा देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन सही बैठेगा। अब देखो एक ही बार में पढ़ेंगे और वो क्या है, देखो कितनी आपको हेल्प करेगी। The other also dates from the Caesarean period, Caesarean period, it, it mentions many interesting details and concludes with a fine dash of the Lord's Prayer and concludes with a fine। जब इसकी बात हो रही है कि all, uh, other dates, uh, Caesarean period में से और क्या है डिटेल मेंशन करती है, एक इंटरेस्टिंग डिटेल, और क्या बताती है, एक फाइन क्या करेगी, फाइन क्या देगी हमें भगवान की प्रेयर के बारे में, जो क्या देगी वो भगवान की प्रेयर के बारे में एक्सप्लेनेशन देगी, कोई राइट तो देगी नहीं, ठीक है, घमंड भी नहीं देगी, कोई चोट की बात नहीं हो रही, तो एक्सपोजिशन मतलब एक्सप्लेनेशन। बस ये तो बहुत आसान था भाई, जिसे वो क्या बातें होगी वो आसानी से कर लेगा। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट देखिए एरर बताना, for most of the century the Everest, बस मैं यहीं रुक गया भाई। कभी भी आर्टिकल, ये जो माउंट एवरेस्ट है इनके ऊपर माउंटेन्स पीक के ऊपर के साथ कभी भी आर्टिकल नहीं आता, माउंटेन्स रेंज होती, लेक होता तो इनके साथ आर्टिकल आ सकता था, माउंटेन्स पीक के साथ कभी नहीं आता आर्टिकल। यही द हटेगा यहाँ से, सेकंड आंसर। बहुत सिंपल है यार, बहुत आसान आसान दे रखे हैं। आओ चलो पी क्यू आर एस पढ़ते हैं, सब कहते हैं पी क्यू आर एस में गड़बड़ है, चलो इससे पढ़ते हैं, आराम आराम से पढ़ेंगे। This led to the circulation of malicious stories to the effect of that Great Britain was not doing her share and she was and that she was preserving her soldiers at the expense of those furnished from overseas। ठीक है, ये उस बारे में कहा जाता है जब बहुत ही हार्मफुल, बहुत ही खतरनाक स्टोरी थी, किसको इफेक्ट करती हुई ग्रेट ब्रिटेन की, और उन्होंने अपना शेयर नहीं दिया, was not doing her share, ठीक है, और प्रिजर्व करा अपने सोल्जर को बचाया। अब रुक जाओ एक मिनट रुक जाओ, हम तो मतलब निकाल रहे हैं बट थोड़ा देख लो कौन किससे लिंक हो रहा है। पहले तो ये है हमारा, पहला क्या है, पहला तो हमारा ये है, this led to the circulation of, ठीक है, तो सर्कुलेशन ऑफ किसका, ये लेड करता है सर्कुलेशन ऑफ किसका, वॉज, ये तो स्टार्टिंग में आ ही नहीं सकता, सब में पी दे रखा है तो स्टार्टिंग में तो पी आएगा। Malicious stories to the effect that Great Britain, great Great Britain ने क्या किया, अब देखो ग्रेट ब्रिटेन, अब जैसे बोल रहा है डैट ग्रेट ब्रिटेन, तो डैट के बाद सीधा डैट तो आ नहीं सकता यहाँ पर, ये तो होगा नहीं, ठीक है। पी एस एस ये वाला ऑप्शन चेक करते हैं, क्या एस होगा? That Great Britain at the expense of those, ये तो हो ही नहीं सकता, कोई मीनिंगलेस है, मीनिंग ही नहीं दे रहा कोई, ठीक है। पी के साथ आर चेक करो, डेट ग्रेट ब्रिटेन डेट, ये भी ऑप्शन नहीं होगा, तो ये वाला भी कट गया, बचे दो ये, ठीक है। तो malicious stories to the effect that Great Britain was not doing her share, यहाँ पे हर, अ, रेफर कर रहा है ग्रेट ब्रिटेन को कि उन्होंने अपना कुछ नहीं करा शेयर से, एंड, एंड क्या करा और क्या करा, and that, and that she was, अब वो बचा रही थी अपने सोल्जर्स को, तो क्या हो गया पी क्यू आर, कौन सा सही, यही सही है, पी क्यू आर एस, बस खत्म। बाकी तो देखो बीच में से उठाई हुई चीज़ है ना, तो थोड़ी दिक्कत हो सकती है, मगर आप ऐसे लिंक करके याद करोगे तो कोई दिक्कत कभी भी आपको नहीं आएगी। नेक्स्ट है पेल्ट्री। पेल्ट्री का मतलब होता है बहुत ही छोटा, टू स्मॉल और नॉट इम्पोर्टेंट। कोई भी चीज़ जो बहुत छोटी हो और इम्पोर्टेंट नहीं हो, too small and not important, उसे कहते हैं हम पेल्ट्री। ट्रिवल को भी कहते हैं जो चीज़ बड़ी छोटी और इंपॉर्टेंट ना हो, नॉट इंपॉर्टेंट। मिल्सी को भी कहते हैं जो चीज़ बहुत छोटी हो। ये तो इसके क्या होगा, ये तो इसके भैया सिनोनिम होते जा रहे हैं, ठीक है। और सब्सटैंशियल, सब्सटैंशियल का मतलब होता है मेरे भाई, सब्सटैंशियल का मतलब होता है लार्ज, प्रचुर मात्रा में, मोर देन एनी क्वांटिटी, ठीक है। Pathetic is related to sadness, pathetic is sadness. तो आपका, आपको बताना था एंटोनियम अपोजिट वर्ड, आपका आंसर चला गया सब्सटेंशियल, जिसका मतलब है टू लार्ज और एबंडेंट इन क्वालिटी, ठीक है, बहुत ज़्यादा है, एम्पल होना, प्रचुर मात्रा में होना, A M P L E abundant, A B U N D A N T, प्रचुर मात्रा में होना, प्लेंटीफुल होना, कॉपियस होना, ठीक है, प्लेथोरा होना। Next, Alex climbed into the car, Alex ने क्लाइंब, क्लाइंब किया कार में, बिसाइड कारमैन एंड, अरे भैया Alex climbed into the car and beside Carmen placed his arm protectively on the, और उसने अपना हाथ रखा सीट के बैक में, बिहाइंड हर नेक, इसके नेक में। भैया वो कह रहा है एलेक्स बैठा कार में, क्लाइंब करा कार में, और उसने क्या किया, इस कारमैन के बगल में रखा। तो बिसाइड्स तो गलत है, देखो बिसाइड्स का मतलब है के बावजूद, इन एडिशन टू। मैं आप लोगों को पढ़ा भी रहा हूँ और मैं ऑफलाइन सेंटर में भी पढ़ा रहा हूँ। बिसाइड्स मैं इस काम के अलावा ये भी कर रहा हूँ। Besides I am, uh, pursuing graduation, I am also teaching, ठीक है। तो बिसाइड्स मतलब इन एडिशन टू, इसके बावजूद मैं ये काम कर रहा हूँ। बिसाइड जो आपका वर्ड होता है बी आई एस ई डी, जिसमें एस नहीं होता, खाली ई होता है। इस बिसाइड का मतलब क्या है, इस बिसाइड का मतलब होता है के बगल में, बाय द साइड ऑफ, ठीक है। तो यहाँ पर ये आना चाहिए, तो यहाँ पर ये करेक्ट होगा, बिसाइड्स हटेगा, क्या आएगा आपका बिसाइड, ये वाला आंसर आएगा।
चलिए तो बहुत आसान था, आ जाइए आगे। Back in which the spine is curved in an abnormal way. ये एक पर्सन है, इसका जो स्पाइन है, बैकबोन है, वो स्पाइनल कॉर्ड वो ऐसा कर्व हो रखा है, मतलब कुब्बड़। तो कुब्बड़ किसे कहते हैं? कुब्बड़ होना हंच बैक। हंच बैक कार की भी होती है, जैसे कईयों की पीछे की टेल नहीं होती ना, उठी हुई होती है कार, उसे हंच बैक कहते हैं। जैसे कुब्बड़, जिसकी कुब्बड़ हो, कुब्बड़ निकल रखी हो, पीछे से थोड़ा उठा हुआ हो, उस ऐसे पर्सन को हंच बैक कहते हैं, ठीक है। डिबॉचरी मतलब होता है पथभ्रष्ट, relating to sex, related to alcohol, sex, ठीक है, डिबॉचरी उसे कहते हैं हम। और अनटॉवर्ड कहते हैं अनप्लेजेंट चीजों को, अनप्लेजेंट चीजों को हम क्या कहेंगे? अनटोवर्ड कहेंगे। वाइस किसे कहेंगे मेरे भाई? वाइस कहेंगे हम इमोरल, इमोरल चीजों को, इमोरल, ठीक है। चलिए next, an overseas bank account in the company name contained a balance of one million dollars which were raised through illegal means, ठीक है। आ जाओ मेरे भाई, ये जो विच, हु, डैट, ये जो रिलेटिव प्रोनाउन होते हैं ना, ये अपने बाद वर्ब लेते हैं अपने आने वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पे तो ये ऑफ प्रेपोजिशन है, तो मतलब ये जो सारा आ रहा है ये तो प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट है, ये तो ऑब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट नहीं है इसका। तो विच से पहले जो एंटीसीडेंट बना वो बना कंटेंट अ बैलेंस। ये अ बैलेंस मेरे भाई सिंगुलर है, तो यहाँ पर सिंगुलर वर्ब आएगी। विच अपने से पहले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली वर्ब लेता है तो वॉज लेगा। सर ये सब क्या बता दिया आपने, आ जाओ भाई एक बार हम दोबारा से देखते हैं चीजों को। देखो भाई क्या हुआ है, ये जो लाइट आ गई है, ठीक है, ठीक है ना, हुआ क्या है देखो, ये जो विच है, हु है, डेट है, ये रिलेटिव प्रोनाउन होते हैं। ये कहते हैं, जैसे मैं बोलूं one of the students who has oblique have come, one of the students who has oblique have come, तो आप बोलोगे सर ये तो वन ऑफ है इसलिए यहाँ पे हैज आ जाना चाहिए। ऐसा नहीं होता, ये जो हु है ना ये रिलेटिव प्रोनाउन है, तो हु विच डेट के पहले जो सब्जेक्ट आ रहा है उसके अकॉर्डिंगली, उसके एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंगली हम वर्ब देते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे हैव आ रहा है। तो वही चीज मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करी है कि अगर आप ओवरऑल देखो तो वो कह रहा है a balance of one million dollars, तो a balance of mainly main priority उस पर जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, यहाँ पर वर की जगह क्या आना चाहिए, वॉज आना चाहिए, वर की जगह वॉज आना चाहिए। यही चीज मैंने आपको समझाया कि एंटीसीडेंट क्या होता है। नेक्स्ट, हेल्टर स्केल्टर, इसका मतलब होता है हेयर एंड देयर, यहाँ वहाँ घूम रहे हो भाई तुम, हेल्टर एंड स्केल्टर मत करो। Third answer. इमिनेंट, इमिनेंट का मतलब होता है तुरंत, जो चीज बहुत जल्दी हो जाए और जो बहुत पास हो, ठीक है, क्लोज हो, इमिनेंट हो, बहुत ज्यादा क्लोज हो। इम्पेंडिंग मतलब डेंजरस कोई चीज, कोई चीज बड़े आपके लिए हार्मफुल है, इम्पेंडिंग है, डेंजरस थ्रेट है, थ्रेटनिंग है, मिनेसिंग है, बड़ी हार्मफुल है, थ्रेटनिंग है, मिनेसिंग है।
सिर्फ इसका आपको एंटोनियम बताना है। तो क्लोज का एंटोनियम होता है रिमोट। रिमोट मतलब होता है गांव वाले इलाके, जो बहुत दूर हो, बहुत ज़्यादा क्या हो, दूर हो, फार अवे हो, फार अवे। तो आज भी मेरे भाई हमने क्या करे, 15 क्वेश्चंस करे हैं, सिर्फ हमने आपका जो पैसेज है वो नहीं किया है। तो वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक करना, सारी चीज़ें हमने खोल के समझी है। अगर कोई चीज़ नहीं आती तो बता देना, मैं उसको आपके नेक्स्ट वाले क्लास में और अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। तो चलिए guys, thank you, have a nice day.